डॉक्टर बाबा साहिप अम्बेडकर ओपन युनिवर्सिटे नमस्ते विद्याक्षी मित्रों हुँ, डॉक्टर स्वातेशा, एसोसीेट प्रोफेसर संस्क्रूत, डॉक्टर बाबा साहिब अम्बेडकर ओपन युनिवर्सिटे ना चैतनिय स्टुडियो मां आप सर्वेनु स्वागत करूँछू मित्रों, प्रथम वर्ष बीए, स्के टीएम, ओबलिक स्के टीएस वन जीरो टू अर्थात, प्रथम वर्ष ना मुख्य अने गौण संस्क्रूत ना पेपर नंबर 102 अंतर गत स्वपनवासव दत्तम आपने भण्याजिये जे स्वपनवासव दत्तम ना ब्लोक नंबर 2 अंक 4 अने 5 ना समिक्षात्मत प्रश्णो नी चर्चा आपने आव्याख्यानमा करेशू मित्रो पूर्वे आपने जोई गयाके भास समस्या एटले के भास ना कर्त्रुत्व नो प्रश्ण भास नोस समय भास नू जीवन भास नाटक चक्र स्वपन वासव दत्तम नाटक नू महत्व आ बदूज आपने पूर्वे जोयू छे आ उपरान्त किटलांक पात्रो जेमके वासव दत्ता पदमावती अने योगंधर आयान पण आपने आपूर्वे जोय गया छे तो आजे आपने आ व्याख्यान मा सव ब्रथम उदयननू पात्र जोय शून। मित्रो स्वपन वासव दत्तम ए नाटक नू नायक उदयन छे उदयननेज एक स्वपन छे के ब्रहम पाण वासव दत्ता होवानू जणाई छे एने लागे छे के ए स्वपन हतु घड़ी थाई छे के ना ए हती कदाच मरू ब्रहम छे अनने ऐ स्वपन द्रश्याना आधारे आ नाटकनू नायक स्वपन वासव दत्तम चे तो स्वपम मा उदयने वासव दत्ताने जोय तो आ नाटक मा एना शीर्षक मा उदयन सिधी रिते नहीं पण ए द्रश्यना पण मुख्य पात्र तरीके आपणने प्राप्त थाई छे. उदयन ए धीर ललीत प्रकार नो नायक छे. धीर ललीत प्रकार नो नायक केवो होई? एना माटे धनंजे कहे छे के एने कडामा, साहित्यमा, संगित वगेरेमा रस होई छे. एस वभावे रुजू होई छे. अने आपने जानिये छिए के उदयन पासे घोशवती वीना छे. अने ए बहु उत्तम प्रकार नो वीना वादक छे. ए वत्चदेशनो राजा छे. के वो छे? एना संदर्य माटे एने उच्वामा आवे छे के जमाई केवा छे? त्यारे दासी केछे के शर चाप विहीन हो कामदेव हो. शर चाप एटले के धनुष्य बाण विनाना कामदेव जेव देखाई छे. अर थात राजा अत्यंत स्वरूपवान छे. देखावडों छे. एने जोईने कामदेव दासी ने यादावी जाई छे. एटलो सुंदर छ ए वासवडत्ता ने अड़लक प्रेम करेछे. अथवातो कहिशे काईके ए वासवडत्ता ने ज़ प्रेम करेछे. अने एटले जयरे वासवडत्ता सिवाए पद्मावती साथे राजाना लगन थाई तो राजानी उन्नती थाई एवी बात योगंधरायन जाने छे त्यारे ए वासोदत्ता पोते योगंधरायन नी साथे एक कार्यमा तैयार थाई छे अने वासोदत्ता बढ़ी गई छे एवास समाचार उदयन सुधी पोहचाडवामा आवे छे अने पछी उदयन बहुँ शोक पामे छे जुवो मित्रो आपने तिया नायक छे एने सामान्य रिते बहुँ शक्तिशाली बतावामा आवे छे एने एक यारे रडे नहीं एवी बात आपने जानिये छी ए परंतु बोभुतिना उत्तर राम चरितना राम एने पन आपने रडता बेभान थता जोईये छे तो नायक मा आ धिरललित प्रकारन नायक उदयन आपने वासोदत्ताना प्रेम मा गलाडूब डूबेलो कही शक्ये अने वासोदत्ताना मृत्युनी जान थता तूटी पडेलो भांगी रडतो आपने जोईये छे अने पछी ए बहार एमा थी केवीरिते लावो एनो प्रयतना रुमणवाने करवो पडे छे ए पन आपने योगंधरायन ना पात्रवक्ते चोई गया छे वासोदत्ताने एटलो बदो प्रेम करे छे के वासोदत्ताना मृत्यु पछी जारे ए दर राज्यमा आवेओ छे त्यारे एक वखत विदुशक पूछे छे के तमने बेमाथी कोण वधारे पसंद छे वासोदत्ता के पछी पदमावती एना जवाबनी चर्चामा सामे विदुशक ने राजा पूछे छे के तने कोण पसंद छे आने त्यारे विदुशक के छे के मन पदमावती पण पसंद छे कारण के मने मदुर रीते बोलावे छे अने उत्तम जम्वानू आपे छे राजा के छे खिक छे आ बद्धू वासवदत्ता ने कही देश अर्थात राजाना मनमा वासवदत्ता नू स्थान हजी है त्याने द्याच छे ए भुली जये छे के वासव दत्ता हवे रही न थी तो आ एनो वासवदत्ता माटे नो प्रेम छे हवे जूओ जयारे में के चेटि ये पदमावती ने कहीं के भरत्रुदारी के साधू भरतारम भण अहां मापी विनां शिक्षिश यह हीती जुपन विना शिक्षिश एवु तारा पति ने कहे वत्ती कहेछे के उक्तो मैं आरिय पुत्र हो मैं आरिय पुत्र नेव किदू के हुँ विना शिख्वा नीच्ँ यारे 200 दत्ता पुछी वैसे चे ततह किम भणी तम तो एमने शूंघ कहयू अर थाथ 200 दत्ता पोते उदयन पास से विना शिख्षी चे यारे एनने अहियां गल एना अंतिर्मा रहेलो भाव छे जाने बहार निकली आवेव छे हत्मा जाने कईये छी एने आपड़े के हयू हत्मा आवी जाओ एम ए पुछी बेसे छे के ततह की मनितम शुदन चिखवानी हा पाड़ी हैसे आप रश्न चे अने पड़्मा वती केछे ओ बनित्वा किंची दिर्गम निश्वास्य तुष्णिक हा सम्रुत्त हा कश्रुज बोल्यावीना एक लाम्बो निसासो नाखी अने इच्चू परही गया वासवदत्ता ततह त्वम किम तरकयसी तने शू लागे छे पड़्मा वती केछे तरकयामी आरियाया वासवदत्ता या गुणान सम्रुत्मा दक्षिनी अताया ममा ग्रतो न रोदीती ती बस खाली एमारी पासे रडेया ने केवी दीते तरकयामी हुँ विच्चारू चू मने एवु लागे छे के आरिया वासवदत्ता ना गुणोनू समरण करीने डाक्षिनी अना कारने मात्र दाक्षिनी अने ध्यानमा राखीने ए रडेया ने एटलूज ए नीसासाथे साथे एमनू रुद्धन जाने पडमा वती ये साम्भली लितू छे तो आ राजानो वासवदत्ता माटे नो प्रेम छे औनी एवस्तू पदमा वती सारामसारी रीते जाने छे एटली सपस्ट रीते उदाय अंथी व्यक्त थाई जाई छे वासवदत्ता आत्मगतम ए पुतनी जाते मनमा केशे धन्याखल अस्मी यद देवं सत्यम भवेज्वासाचू होई तो मुँखरेखर्च धन्याचू अने ए पछी पदमावती ए विच्चारे छे कि वासवदत्ता अने उदयन्नो प्रेम तो ए एने दरेक चेगियायने वारमवार जुवा मलेचे उदयन पोते वासवदत्ता ने अड़णक प्रेम करतो होवाच्छता अने पदमावती प्रत्तिये एनी लागनी ओछी न थी अर्थात ए एने दुखी करवा माक्तो न थी अने एटलेज किटलीक वखत वासवदत्ता विशायक स्पस्ट वातो करवाने बदले एक एचे के एम बाला नवोद वाहा सत्यम शृत्वा व्यथां ब्रजीत आने हुँचो साच्चू कहिदेश तो आप पीडा पाक्षे दुखी थाशे अने आ राजा पदमावतीने दुखी करवाईच तो न थी जारे उदयनने एक तो छोडीने जतीरे आ बिजीने काई ठ़ईतो नहीं जारे एम ए पोते वासोदत्ताने प्रेम करे छे छताइं होवे पदमावतीना कल्यांण विशे एना सुख विशे पण विच्चारे छे वासोदत्तने याद करीने राजानी आख मा आसू आवी जाई छे अने एने आशूं तेरे कहे छे के काईनी एक तो आँखमा परागरज पड़ी एकले आँख भिनी थे गई आम उदयन अत्यंत लागनेशिल प्रेमाळ दरेक व्यक्ति नो विच्यार करनार छे वासवदत्ता ने ए प्रेम करे छे वासवदत्ता अम्रुक्ति उपामी छे ए मन एनू बिल खाली पड़ेली पथारीमा सुई जाए छे त्यारे बाजुमा आवी ने उदयन सुतो छे एवु न जानती वासवदत्ता त्या आगण सुवे छे एने एम छे के पदमावतीनू माथु दुखे छेटले ए सुती छे अंधरा अजवदानू एवु मिश्राण छे के चेहरो जोई शाकाई तेम न थी वासवदत्ता सुता पछी ए उदयनने बबड़तो साबड़े छे ए वासवदत्ता साथे स्वप्नमाज डायलोग करी रहो छे बातो करी रहो छे पने वासवदत्ता एना वास्तवमा जवाब आपे छे राजा जागी जशे एवु लागता वासवदत्ता तियां थी जती रहे छे ने राजा नी याँ खुली जाई छे राजा नो लटक तो हाथे ने उपर मुक्यो तो राजा थोड़ो जागी जशे पन अंधरू अजवालू छे मैं कहिऊ तेन संध्याकाल बराबर नो छे अने त्यारे राजा ने प्रश्न थाई छे कि मैं खरेखर वासवदत्ता ने जोई केशूं अने ए पोताना मन ना ए स्वप्न अने सत्यनी वच्चे अटवाई छे ए अ अकिकत मा वासवदत्ता ने फ्रेम करे छे जयरे विदुशके ने पूछिऊ छे कि तमने आ बे मां थी कोण पसंद छे राजा इनो जवाब आपवाई तैयार ना थी केम तो ये विदुशक ने कहे छे के अरे तू बो बोलको छो तू मुखर छे तू कई देश जवाब तिया अगर स्वपस्ट थेई जाई छे कंके कहवानू कोने बाकी रहू पदमावती ने जने तो स्वपस्ट जवाब छे के राजाने वासवदत्ता बधारे पसंद छे अ फोता नी जातने धन्यमाने जे राजा ने एपन खबर नथी के वासवदत्ता असांबलीरईे चे कानके राजा मे तो ये ज घबर नहां जे जिवांत छे तो औहीं हम राजानो जे जवाब छे अलभत ठीदू अ भिदुशक राजा नी पाचब पड़े चैंगे ना कोन ए क स्वास्ट साम्पडवू छे पण पदमावती केछे के खरेखर तूं समत्तो ना थी राजा ये तो जवाब आपी दीतों इपछी राजा विदुशक्र ने पूचे छे कहवे तूं के के तने कोण पसंद छे अन्ने धरार दारी पासे थी ये जवाब हुन लैक्षज त्यारे पदमावती केछे के राजा पण हवे वसंदक बनी गाया छे तो राजा एरीते जोईये तो सराल छे पदमावती वासल गत्ता ए बनने साथे नुटेनू वर्तन अने प्रेम तो खराज पाण पिदुशक साथी नी मैत्री पण तेमनी बहु सरस छे पिदुशक प्रतिय पण એ હમેશા સ્નેહભાવ દર્શાવે છે અને એ ઉદાયની ઉતમતા છે એ પછે મીત્રો આપણે પાત્ર જોઈએ તો વસંતક વસંતક આ નાટકનો વિદુશક છે સંસ્રુત નાટકોમાં વિદુશકની એક ઉતમ ભુમીકા રહી છે પણ પાસન બધાજ નાટકોમાં વિદુશક નથી આ નાટકમાં આપણને વસંતક નામે વિદુશક પ્રાપ्त થાઈ છે એને વિજે વિદુશકો છે સંસ્રુત નાટકોના વિદુશકો હોઈ છે એની જે મજ ભોજન પ્રીય છે અને એને એની આહાર એટલું બદુ ખાધું છે વાત નો પૂછો એટલે એકે છે કે મનાં ખાદેલું પચ્તું નો થી બાકી તો હજીએ હું ખાઈલો એવું અગળ જાને ઇંગીત થાઈ છે દાસી ની સાથે કેછે તમે દાસી આવિને પૂછું છે કે રાજા ઇસ્નાન કરીલી દું એદુશક પૂછે કેવુશા માટે પૂછો છો તો કેકે કઈની રાજા માટે લેપ ચંદન વગેરે લાવા માટે પૂછું છું તો કેછે કેકે હાં લેયાવો પોજન ની લાવતા કેં તો કેવુ છે પદમાવતી ને ત્યાં એ કેવુ અનુભવે છે તો કેછે કે અનપ્સરસ સમવાસ ઉતેર કુરુવાસો માયાન કેવુ ભૂયાતે જાણે કે અને કે અને કેવુ સવર્ગ આ જાણાય છે એવુ ખાલી અને ખાલી આપસરાવની કમી છે અને એને આ સ્થાન એ સ્વર્ગ સમાન જણાય છે એના પેટમાં ગડબડ છે કેવી ગડબડ છે તો એનામાટે બો ઉતમ વ પર્તી હોય એવી રીતે મારા પેટમાં ગડબડ ફરી રેએ છે કેવો છું હું અધાણ્ય આટ્લ બધું ખાવાનું શબ્દ આવે છે તેછે કાગડાની આખ છેવી અને એમ અહ્યાં ગળ હાસ્ય પણ ઉત્પણ ન થાઈ છે એ સારો મિત્ર રાજાનું એટલા માટે છે કે માત્ર એ ભોજન અને પોતાના આનં નિજવાત નથી કરતો રાજા સાથે જારે તે પ્રમધવણમાં છે ત્યારે એ ત્યા આંગળ બહુ સુંદર એવુ વરણં કરે છે અરથાત વિશમનાં સોંદર્યો પ્રત્યે પણ તેની દ્રષ્ટી છે રાજા ઉદાસ છે જાણીને રાજાને ખુશ કરવા માં પણ એની રૂચી છે અને ઇટલા માટે એ રાજાનો બહું સારો મિત્ર પણ છે વળી રાજાની સાથે આપણે હમણાજ જોઈં તે એને પૂછી લીધુ છે તમને કોણ પસંદ છે કોના માંથી તો વાસવ્દતા અને પદમાવતી માંથી રાજા કેશે કે ને કોં તો બહું બોલ્કો છે ભવાનપી ભવાનાસ્તુ મોખા રાહં તો તો બહું બોલ્કો છે એટલે આ એનો સ્વભાવ છે એ કોઈ પણ વાત છે એ બીજાની પાસે જાહેર કરીદે છે પ અને બીજી અહાજર નથી કહીદો ને તમે વાત કહીદો કારણ કે હવે એકજે છેને અહાજર નથી કોણ તમને પાસન અને આમ રાજા પાસેથી વાત કટાવા માટે પોદે અને આમ રાજા પાસેથી વાત કટાવા માટે પોદે અધીગાર પદ્માવતી ને શિરોવેદને થઈ રાજા ની સાથે એ સમુદ્ર ગુરુહુમાં પ્રવેશે છે ત્યારે ત્યાં ભાય સર્પ નથી આ હાર છે અને પછી રાજા એની જરા મજા કુડાવે છે એ વિનોધ કરે છે કે ઓહો સર્પ વયક્ત આવે છે અને એ ઉજાઈ ની નામનું એક નગર હતુ એમ કહીને વિદુશક વાતની શરુવાત કરે છે રજા કેછે કે કે અને વાંધો પિજો કાઈ નો થી કે ની ની વાતા વાતા વાસો દતાઈ આદાવે છે અને ત્યારે તરદ વસંદા કે છે કે ચલો તો પછે બીજી વાર્તા કો વે એ બીજી વાર્તા ની માંડણી કરે છે એ જુઓ અસ્તી નગરમ બ્રમધતન નંભુકે ને માંગ કરીએ નુખા નો ની નુતુઓ ની અમરાજા નુઓ નુતુઓ નુતૂ નુતી નુતો નુતુતું નુતુતુ નુઐ पोते वारम वार बोले शे, उने एटली वारमा राजा सुई जाये शे, अने पछी वसंतक भार जाये शे, ए दर्मियां तियां वासवदत्ता प्रवेशे शे, राजा सुतेलो शे, राजा ने उलागे शे के अहियां अगर हमनाज वासवदत्ता हती, आने आ वात ए वसंतक ने лenz तो खिलतोंएां लजय ला द सब्सकतन है hakynnगा में चुछ सकते हैं प्सक्ताइन पॉर्थारिके शल्ग finds Shania दुरतभा कुछ सम मदाबे नोगियाथ वातनों विशेई न बनवो जोई ए अने पछी एमा थी बहर लाववा माटे राजा जारे एली आ वात मानी ने अटकता नती त्यारे जुदी-जुदी वाते ए राजाने वातोई चड़ावा माटे प्रयत्न करे छे तो मित्रो अहीं विदूशक ए आपणने आखाय नाटक मा राजाना मित्र तरीके अने कथा वस्तुने आगल धपावा माटे पाण उपियोगी एवू उत्तम पात्र प्राप्त थाई छे आन नाटक मां केटलिक सुक्तियों छे जे संदर्भ सुक्ति तरीके आपणने प्रश्नमा उचाय शके एको पराता अपरा असन्निहिता एक पामी छे अने बिजी हाजर नथी तो मित्रो स संदर्भ संजावोमा आपणे सव ब्राथम लखवानू होई छे के आ उप्ति कया ग्रंथ माथी लेवामा आवी छे तो आ भास रचित स्वप्नवासव दत्तम नामना नाटक माथी लेवामा आवी छे आ उप्ति विदुशक बोले छे अने राजा उदयनने कहे छे अने प्रसंग छे प्रसंग चे मित्रो एपन त्यां आपणे नोंधवानू छे तो जयारे विदुषक राजाने पुझे छे कि किमने वासवादत्ता आने पदमावत्ती माथी कोण पसंद छे अने जारे राजा तेनों जवाब आपवानी आनागानी करे छे, त्यारे विदुशक M. ने कहे छे के डर्यावी नाको हो, कशुज आमा चिंता करवानी जरूर नाथी, कारण के एक हवे रही नाथी, अने बीजी अहीं आगल आजर नाथी, एकले तमे जे कहे शोये माती एके स सांबली, अने दुखी थाए, एउ बनवानू नथी, तो तमें कही शको छो. बीजी सुक्ती जुओ, अहो अगनात वासो अप्यत्र बहु गुण हां संपद्यते, अरे आ अगनात वास मा पण, बहु बधा गुण रहे लाचे, अथ्वा, आ अगनात वास पण, मारा माटे, फलदाई निवडियो, एना गुण पण, घणा बधा छे, तो भास रचित, स्वप्न वासवदत्तम, नाटक मा, आ वाक्य, वासवदत्ता बोले छे, अने, एनो जे प्रसंग छे मित्रो, ए तमारे अहिया गण, डिस्क्राइब करवानों छे, ए जरीते, नही रूप मेव, वागपी, खलवस्या, मदूरा, आनू रूपज नही, आनी, वाणी पण, मदूर छे, तो स्वप्न वासवदत्तम, नामना, भासर चित, नाटक मा, आ उक्ती, वासवदत्ता, पद्वावती माटे बोले छे, अने, एनो प्रसंग पण, तमारे अहिया गण, नोंधवानों चे, आर्य पुत्रो अपी नाम, परकियह, सम्रुत्तह, आर्य पुत्र पण, हवे, पराया थे गया, भासर चित, स्वप्न वासवदत्तम, आ उक्ती, वासवदत्ता बोले छे, ए मनोमन बोले छे, अर्थादे कोईने कही रही नाथी, पण, स्वगतोक्ती चे, अने, प्रसं चे, ए मित्रो तमें जानोच्यो, तमारे ए नोंधवानोच्यो, आ करुणा, खल्विश्वर आहा, इश्वर खरेखर, दया हीन, करुणा हीन बन्योच्य, करुणा हीन चे, आ वाक्य, स्वप्न वासवदत्तम, नाटक मा, वासवदत्ता, स्वगतोक्ती रुपे बोले छे, अने, एनो प्रसंग पन, आपने, नोंधी, त्यारे, बे मार्क नो, एचे, जवाब छी, आपनो, तैयार थाए, तन्या, खल्वस्मी, या, द्येवं, सत्यम भवे, जो, आ सत्य होई, तो, हुम, खरेखर, धन्या चुन, आ वाक्य, पन, स्वप्न वासवदत्तम, नाटक मा, वासवदत्ता बोली रही छे, अने, मनोमन, एटलेके, स्वगतोक्ती रूपे बोली रही छे, तमारे, आनो प्रसंग पन, एने नीचे, नोंधवानों छे, दुखम न्यासस्य रक्षणम, थापणनू रक्षण करवूं, एखरेखर, दुख दायक, एटलेके, अगरूं कार ंनीचे, मित्रो, आवाक्य, कंचुकी बोले छे, अने, पदमावतीने, केहिछे, कया प्रसंगे, ए वस्तो, तमारे, तमारा, जवाबमा नोंधवानी छे, अवे, मित्रो, जयरे हू, तमने एहम कोँचू, प्रसंग तमारे 9 वानों छे, तो ए प्रसंग तमारे 5-6 वाक्यों मा पूरो करी देवानों छे, अर्थात आखाय नाटक नी कथा त्या आंगल लखवानी नथी, एम करवा थी तमारों समय पन भगडे छे, अने जे जोईये छी ए त्या आंगल आवतु नथे, तो एस मा पाच्च वाक्यों मा तमारे प्रसंग त्या आगल स्पस्ट करवानों रहे छे, तो मित्रो आभार